आपकी जय बोलताओं आपका विननन करताओं सोगंद मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं मिटने दूंगा मैं देश नहीं रुकने दूंगा मैं देश नहीं जुकने दूंगा मेरा वचन है भारतमा को तेरा शीष जुकने नहीं दूंगा मैं देश को भरोसा दिलाना चाहता हूं जोश हाई था आज प्रधान मंत्री का साथ था चीन संकट से संघर्ष करती सरहत पर आज की सुबह एक नया पैगाम था प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज अचानक सुबह लेह पहुँचे उनके साथ सीडियेस, बिपिन रावत और आमी चीफ एमेम नरवणे दोनों मौजूद थे प्रधान मंत्री सेना के वरिष्ट अधिकारियों से जमीनी हकीकत की जानकारी ली वो मैप के जरिये पूरे इलाके के हालात और भारत की तयारी का जायजा लेते दिखे इसके बाद प्रधान मंत्री सेनिकों के बीच पहुँचे भारत माता की जै और वंदे मातरम के जैकारों के बीच लेह की सुभा में पी-म ने कृतक गिराश्ट्र का पैगाम सेनिकों को दिया अज हर भारतिय की छाती आपकी भीरता और पराकरम से फुली हुई है ये दौरा सिर्फ प्रधान मंत्री का नहीं था बलकि पूरे मुल्क का संदेश था भारत के खिलाफ साजशे रचने वाले पडोसी मुल्कों को कि हमारी पल के पल भर को भी छपकेंगी नहीं नजरे तरेरने वाले को चवाब सेना देगी क्योंकि मुल्क उनके साथ खड़ा है बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा उधर चीन बौखलाया चीनी विदेश मंत्राले की तरफ से कहा गया दोनों देश सैने और आजनितिक स्तर पर बात कर रहे हैं कोई भी पक्ष परिस्तिती खराब करने की कोशश ना करे सियासत देश के अंदर भी सुलगी राहुल गांधी ने प्रधान मंत्री मोदी पर हमला बोला कि लदाकी कह रहे है कि चीन ने हमारी जमीन पर कबजा किया है प्रधान मंत्री कह रहे है किसी ने हमारी जमीन नहीं ली कोई तो जूट बोल रहा है कॉंग्रिस के वरशनेता मनीश तिवारी ने लेह में इंदरा गांधी की तस्वीर डालकत पूछा जब इंदरा गई थी तो उसके बाद पाकिस्तान के दोट तुकड़े किये थे देखते हैं इस बार प्रधान मंत्री मोधी क्या करते है तनाओ के बीच सरहत पर प्रधान मंत्री के लेह दोरे पर ये वो सियासी उठा पटक है जिसकी कोई सुभा नहीं पर इतना तय है कि आज सरहत की सुभा में शहीदों की कुर्बानियों पर प्रधान मंत्री का नमन्था और जवानों का जोश हाई नमस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप अमें उमीद है यह विडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यू ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले